भारत और बांग्लादेश के बीच चल रहे दूसरे टेस्ट मुकाबले के तीसरे दिन में, जहां एक तरफ से भारतीय क्रिकेट टीम रेंगते रेंगते 145 की तरफ पहुंच रही है, भारत ने मात्र 38 के स्कोर पर अपने चार विकेट खो दिए। लेकिन मीरपुर के अंदर माहौल तब गर्म हो गया, मामला तब गहमो गहमी का हुआ जब विराट कोहली का विकेट आया और उसके बाद विराट कोहली और शाकिब अल हसन एक दूसरे के आमने सामने हो गए। विराट कोहली से कुछ कहा था विकेट गिरने के बाद तैजुल इस्लाम ने, जिसे विराट कोहली सुन नहीं पाए। क्या कुछ है सारा मामला, क्यों भारत और बांग्लादेश के खिलाड़ी हो चुके थे एक दूसरे के आमने सामने, जहां पर विराट कोहली से पंगा लेना बांग्लादेश को आने वाले समय में जरूर पड़ेगा भारी। क्या था वो सारा लम्हा, आपको बताते हैं इस वीडियो में, अंत तक बने रहिएगा हमारे साथ। जिस तरह हम सब जानते हैं, भारतीय क्रिकेट टीम को दूसरे टेस्ट मुकाबले की चौथी पारी में जीत के लिए चाहिए 145 रन। भारतीय क्रिकेट टीम की हालत बद से बदतर तब हो गई जब मात्र 28 के स्कोर पर भारतीय टीम ने अपने तीनों सलामी बल्लेबाजों को खो दिया। केएल राहुल, शुभमन गिल, चेतेश्वर पुजारा, ये तीनों ही बल्लेबाज आज कुछ खास ना कर पाए। लेकिन भारतीय टीम के लिए संकट के बादल और ज्यादा तब बढ़े जब 38 के स्कोर पर विकेट आया विराट कोहली का। विराट कोहली के बल्ले का बाहरी किनारा लगा, शॉर्ट लेग पर खड़े फील्डर ने आसानी से कैच भी मुकम्मल कर लिया। लेकिन जब विराट कोहली आउट होने के बाद वापस जा रहे थे तो बांग्लादेशी गेंदबाज तैजुल इस्लाम ने विराट कोहली को कुछ ऐसा कह दिया जो विराट कोहली को बर्दाश्त नहीं हुआ। कोहली ने वहां पर अपना आपा खो दिया, जिसके बाद कोहली ने कुछ कहा बांग्लादेशी गेंदबाजों को, जिसके जवाब में बांग्लादेशी कप्तान शाकिब अल हसन विराट कोहली से बातचीत करने आए। जिस तरह हम तस्वीरों में देख सकते हैं, बांग्लादेशी कप्तान शाकिब अल हसन और भारतीय महान बल्लेबाज विराट कोहली एक दूसरे से बातचीत कर रहे थे। काफी ज्यादा गर्मो गर्मी का माहौल था, जिसके बाद अंपायर्स को भी बीच में आना पड़ा मामला शांत करवाने के लिए। हालांकि यहां पर विराट कोहली से भिड़ना बांग्लादेश को आने वाले समय में जरूर काफी भारी पड़ सकता है, क्योंकि विराट कोहली अपने हेटर्स को और अपने ऑपोजिशन को जवाब देना अच्छी तरह से जानते हैं, जैसे का अग्रेशन विराट कोहली के पास है। लेकिन आज भारतीय बल्लेबाजी पे काफी बड़े सवाल आउट खड़े हुए हैं, जहां पर भारत को 145 रन बनाने में भी जान के लाले पड़ गए हैं। भारतीय टीम ने एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, अपने चारों विकेटों को खो दिया है। बड़े सवाल खड़े हो चुके हैं भारतीय बल्लेबाजी पे। देखना होगा चौथे दिन में जीत मिलेगी या नहीं, बांग्लादेश जीतेगा या भारत। लेकिन क्या कुछ कहना है आपका विराट कोहली से पंगा लेने पर बांग्लादेश के गेंदबाज तैजुल इस्लाम के बारे में और शाकिब अल हसन और विराट कोहली की ये बड़ी गहमो गहमी के बारे में? दीजिए अपनी राय हमें कमेंट सेक्शंस में, और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।